MCU के Infinity Stones की जर्नी क्या है और उनके प्रीवियस ओनर्स कौन कौन थे। Part four mind stone. Mind stone सबसे पहले सेप्टर के अंदर थैनोस के पास रहता है, फिर वो उसे लोकी को देके अर्थ पे भेजता है ताकि लोकी उसे टेसरैक्ट चोरी करके दे सके। लोकी अर्थ पे आता है और avengers उससे सेप्टर छीन लेते हैं, पर लोकी उससे वापस से हासिल कर लेता है। और लोकी को हराने के बाद avengers सेप्टर हाइड्रा के आदमियों को दे देते हैं जो कि सील्ड के ऑफिसर बन के आए रहते हैं। फिर हाइड्रा सेप्टर पे काम करते हैं, पीटर और वांडा मैक्सिमॉफ को पावर्स देते हैं। फिर बाद में ये वापस से avengers के पास आ जाता है। फिर टोनी एक्सीडेंटली अल्ट्रॉन को बना देता है और फिर अल्ट्रॉन सेप्टर से माइंड स्टोन निकाल कर विजन के बॉडी बना देता है। उसके बाद सबको मालूम है थैनोज विजन के सिर से माइंड स्टोन निकाल लेता है और उसे मार देता है। तो अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ।